Hello students, this is Neeraj Gupta. पहले जो चैप्टर पर हमारा डिस्कशन चल रहा है आपकी Business Studies की बुक का, इसमें आज हम पढ़ना शुरू करेंगे जो हमारे ऑब्जेक्टिव्स ऑफ Management हैं, यानी कि प्रबंधन क्या क्या उद्देश्य हैं, प्रबंधन के क्या उद्देश्य हैं। इस पे हमने ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स यानी संगठनात्मक उद्देश्य तथा सोशल ऑब्जेक्टिव यानी कि सामाजिक उद्देश्यों पर पिछली वीडियो में पढ़ा था। अब इसमें हम शुरू कर रहे हैं पर्सनल ऑब्जेक्टिव यानी कि व्यक्तिगत उद्देश्य। व्यक्तिगत उद्देश्य से ये मतलब होता है कि भाई जो कंपनी में लोग काम कर रहे हैं, आखिर उनको भी तो, उनके भी तो कुछ ऑब्जेक्टिव्स होंगे, उनके भी कुछ उद्देश्य होंगे। ऑब्वियसली सैलरी यानी वेतन समय पे मिले, उनकी पदोन्नति हो यानी कि उनकी प्रमोशन हो, उनको सोशल रिकग्निशन मिले, दुनिया उनको जाने, तो ऐसे बहुत सारे होते हैं। आफ्टर ऑल वर्कफोर्स यानी कि जो कर्मचारी हैं वो तो अति महत्वपूर्ण होते ही हैं। तो किसी भी प्रबंधक को चाहिए कि अपनी जो कर्मचारी है, जो वर्कफोर्स है, उसको वो, आ, ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो मोटिवेट कर सके ताकि वो अच्छे से अच्छा कार्य करें और जो संगठन के ओवरऑल उद्देश्य हैं, जो मुख्य उद्देश्य हैं, उनको वो हासिल कर सके। तो आइए एक एक पॉइंट करके पढ़ना शुरू करते हैं। हम्म, तो हमारा है व्यक्तिगत उद्देश्य, जो भी हमारा चर्चा है आज की इस वीडियो की वो है व्यक्तिगत उद्देश्य। देखिए, प्रबंधक अपने कर्मचारियों को संतुष्ट, पहला शब्द आया संतुष्ट करेगा। संतुष्ट कैसे करेगा? भाई नेचुरली अगर एक आदमी को वेतन समय पे मिले, सही मिले, समय समय पर पदोन्नति मिले, प्रमोशन मिले, तो संतुष्ट रहेगा। और साथ में प्रेरित, प्रेरित करने के लिए उसको मोटिवेट करना पड़ेगा, प्रेरणा देनी होगी कि आप आगे बढ़ सकते हैं। कई बार होता है आदमी को लगता है कि मैं अपने जीवन में अब बस जितना मिल रहा है उतना ठीक है। वैसे तो संतुष्ट जीवन सुखी जीवन, लेकिन आप देखिए दोनों शब्द साथ साथ आए हैं। संतुष्ट, एक तरफ संतुष्ट शब्द ये भी उस सेंस में भी यूज होता है कि हमें जितना मिल रहा है हम उतने में ही खुश रहें। अब क्योंकि संगठन को अपने उद्देश्यों को हासिल करना होता है जिसके अंदर ग्रोथ यानी वृद्धि भी होती है। अब अगर कोई संगठन, कोई ऑर्गेनाइजेशन, कोई व्यवसाय, कोई बिजनेस वृद्धि करना चाहता है, प्रोग्रेस करना चाहता है, ग्रोथ करना चाहता है, तो ये सबसे ज़्यादा किस पर निर्भर है? कर्मचारियों पर निर्भर है। अगर कर्मचारी ठीक से काम करें, दिल लगा के काम करें, तो वो प्रभावपूर्ण भी रहेंगे और कुशल भी रहेंगे, यानी अपने टारगेट भी पूरे करेंगे और कॉस्ट भी, लागत भी कमाएगी।
तो ये सारा हद तक ना जो है वो प्रबंधन पे डिपेंड करता है। किसी भी टीम का कप्तान अपने खिलाड़ियों से ज़्यादा काम ले सकता है, जितने वो रन बना सकते हैं उससे ज़्यादा, फील्डिंग उससे ज़्यादा, है ना, बॉलिंग होती है वो भी उससे अच्छी करवा सकता है। तो कहीं ना कहीं कप्तान पर बहुत कुछ निर्भर करता है। तो प्रबंधक भी अपनी टीम का कप्तान है, उसके साथ जो कर्मचारी काम कर रहे हैं उनको उसे संतुष्ट भी रखना है और साथ में और बेहतर करने के लिए प्रेरणा भी देनी है, प्रेरित करनी है, इसका उसको प्रयास करना है। अब हम देखेंगे मुख्य उद्देश्य कौन-कौन से हैं। सबसे पहले है कार्य करने के लिए सुरक्षित वातावरण। देखिए, कोई भी एम्प्लॉय काम कर रहा हो, खासकर अगर महिला कर्मचारी हैं, तो उनको सुरक्षित वातावरण चाहिए। अगर वो किसी भी वजह से सुरक्षित महसूस ना करें, जैसे मैंने कहा महिला कर्मचारी, या अगर हम पुरुषों की भी बात करें, किसी भी वजह से अगर लगता है वहाँ झगड़ा हो सकता है या कोई बीमारी फैल सकती है या कोई चीज़ आकर उनके ऊपर गिर सकती है जिससे उन्हें चोट लग सकती है, तो अगर सुरक्षित माहौल नहीं होगा तो कर्मचारी डरा रहेगा और वो शायद आज नहीं तो कल अपनी जो नौकरी है उसको छोड़कर दूसरी जगह जाने की कोशिश करेगा। तो यानी कि अगर प्रबंधक को चाहिए कि अपनी टीम को अपने साथ जोड़े रखे, प्रेरित रखे, तो उसके लिए सबसे पहले तो एक सुरक्षित वातावरण, क्योंकि जब आदमी सुरक्षित महसूस करता है तो वो अपना बेस्ट देता है, उसको शांति है दिमाग में, सुरक्षित महसूस कर रहा है वो, है ना। नौकरी की भी सुरक्षा इसमें इंक्लूड है। अगर आदमी को ये लगे आज नहीं तो कल मेरी नौकरी चली जाएगी, तो वो शायद दूसरी जगह ढूंढना शुरू करेगा, और जब वो दूसरी जगह नौकरी ढूंढेगा तो फिर वो आपकी जगह पूरा फोकस नहीं कर पाएगा, पूरा उसका ध्यान केंद्रित नहीं होगा, अच्छे से वो रिजल्ट नहीं दे पाएगा। <clears throat> तो ये चीज़ें हैं कि सुरक्षित वातावरण देना, एक सुरक्षा की भावना कर्मचारियों में पैदा करना प्रबंधक का एक मुख्य उद्देश्य है। फिर जहाँ तक वेतन का सवाल है, उसमें दो बातें मैंने कवर की हैं। एक तो समय से दिया गया, देखो वेतन तो देना ही होता है, तो क्यों ना प्रबंधन इस बारे इस बात को सुनिश्चित करे कि वो समय से दे दिया जाए। अगर आपने अपने कर्मचारी को ये वायदा किया है कि आपको जो तनख्वाह है, जो वेतन है, जो सैलरी है, वो हम महीना ख़त्म होते ही अगले महीने में दो तारीख को, पाँच तारीख को दे देंगे, तो उसको दे दो। उसके घर के बहुत सारे खर्चे होते हैं, बहुत सारे उसको बिल होते हैं जो चुकाने होते हैं, बच्चों की स्कूल की फ़ीस होती है, है ना, कई बार बस का पास है, खर्चे हैं। अब वही चीज़ को अगर आप थोड़ा सा, मैं कहूँगा कि जैसे नेग्लेक्ट करते हैं ना, जैसे इतना ध्यान ना देना, दे देंगे, उस फीलिंग से क्या होता है, एम्प्लॉय ना डीमोटिवेट होता है, उसको एक फ्रस्ट्रेशन होती है, उसको उतना अच्छा नहीं लगता। वो जो है ये फील करता है, महसूस करता है कि भाई मेरे को जो है वो समय पर वेतन नहीं दिया जा रहा।
और इससे जो है वो एक तरह से जो है ना गलत भावना जो है वो मन में कर्मचारी की आती है, तो वो उतना खुश नहीं महसूस करता ऐसी जगह पर जहाँ पर समय पर वेतन नहीं दिया जाता। और साथ में वेतन के बारे में मैंने दूसरा शब्द यूज़ किया है, प्रतियोगितात्मक। ये एक और शब्द है, इसको भी समझिएगा। इंग्लिश में इसको हम कहेंगे कि कॉम्पिटिटिव सैलरी। कॉम्पिटिटिव सैलरी से यहाँ पर ये मतलब है कि अगर आप काबिल हैं, मतलब कर्मचारी काबिल है, और उसको अगर पच्चीस हज़ार रुपये महीना वेतन मिलना चाहिए, या उसको वो पच्चीस हज़ार रुपये वेतन दूसरी जगह मिल जाएगा, या उतनी काबिलियत के लोग दूसरी कंपनियों में पच्चीस हज़ार रुपये वेतन ले रहे हैं, तो उसको भी पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास मिलना चाहिए। अगर आपने उसको प्रतियोगितात्मक कॉम्पिटिटिव सैलरी नहीं दी तो फिर वही बात, एम्प्लॉय ऐसे में जॉब छोड़ने की सोचता है। आज के परिप्रेक्ष्य में मैं बात कर रहा हूँ, आज लोग सरकारी नौकरी भी छोड़ देते हैं अगर उनको ठीक से सैलरी ना मिले तो, अच्छी सैलरी ना मिले तो। इसलिए गवर्नमेंट में भी, सरकारी नौकरियों में भी वेतन बढ़ा दिए गए हैं, सरकारी स्कूलों में भी वेतन बढ़ाए गए हैं, नहीं तो जो अच्छे टीचर हैं वो छोड़ देते हैं, उनको बाहर से ऑफर मिल जाता है, है ना। जो पब्लिक स्कूल हैं वो अच्छा वेतन ऑफर कर देते हैं तो वो जा सकते हैं वहाँ पे। तो कहीं ना कहीं जो मैंने ये बात बताई कि एक तो जो वेतन है वो आ, किसी भी कर्मचारी को अगर संतुष्ट रखना है, प्रेरित रखना है, तो एक तो वो समय से दिया जाए, और उसकी जो आ, मैं कहूँगा कि काबिलियत है, जो उसका अनुभव है, एक्सपीरियंस है, उसके आधार पर उसको वेतन मिलना चाहिए। और साथ में हर आदमी इस दुनिया का पदोन्नति, प्रमोशन जरूर चाहता है। एक आदमी ने जिस पोस्ट पे ज्वाइन किया, आपने उसी पे टका रखा उसको, वो आगे बढ़ता ही नहीं। तो आदमी को लगता है कि मैं जिस कंपनी में काम कर रहा हूँ यहाँ मैं अपनी ज़िंदगी में प्रोग्रेस नहीं कर पाऊंगा। हर आदमी अपने जीवन में बड़ा बनना चाहता है, और देखा जाए तो अगर वो बड़ा बनना ना भी चाहता हो तो ये प्रबंधक का कार्य है कि वो उसको बड़ा होने के लिए, आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करे। तो उस हिसाब से हम ये मान के चलते हैं कि हर आदमी ऑलरेडी प्रेरित है कि उसको आगे बढ़ना है, तो उसको थोड़ी तो प्रमोशन मिलनी चाहिए ना, एक साल में, दो साल में, जो भी कंपनी की पॉलिसी हो। वो जिस पोस्ट पे था अगर उसी पोस्ट पे ही उसको ये लगे कि मैं रिटायर हो जाऊंगा तो फिर वो डेफिनेटली छटपटाएगा, फिर उसको डेफिनेटली जो है संघर्ष करना होगा एक नई नौकरी की तलाश करने के लिए। तो बेहतर है आप यहीं पर ही उसको पदोन्नति दें। हाँ, अगर वो पदोन्नति के लायक नहीं है तो उसको प्रशिक्षण दें, ट्रेनिंग भी तो ज़रूरी है ना। जब आप उसको ट्रेनिंग दोगे तो डेफिनेटली वो इम्प्रूव करेगा, पहले से बेहतर आपका कर्मचारी बनेगा। तो किसी की भी व्यक्तिगत वृद्धि है ना, जो पर्सनल ग्रोथ है वो हर एक व्यक्ति के लिए ज़रूरी है, और वो देने के लिए हमारे पास रास्ता क्या है कि हम पदोन्नति और प्रशिक्षण के द्वारा उसको प्रोग्रेस दें। और सामाजिक मान्यता अगर हो सके तो कहीं ना कहीं कुछ ऐसा काम करें जिसमें एम्प्लॉयज़ को सोशल रिकग्निशन मिले, सामाजिक मान्यता मतलब एक तरह से दुनिया भी ये माने कि हाँ भाई आप एक अच्छी कंपनी में काम कर रहे हो, है ना। इसके लिए जैसे मान लेते हैं क्या हो सकता है कि एम्प्लॉय जिस शहर में रहता हो, आई मीन जिस कॉलोनी में रहता हो, I should say, शहर तो फिर बहुत बड़ा हो गया, अगर वहाँ कोई फंक्शन ऑर्गेनाइज हो रहा है, अगर कंपनी के लिए संभव हो तो वहाँ कुछ स्पॉन्सरशिप कर दे, वहाँ पर कुछ फ्री गिफ्ट वगैरह डिस्ट्रीब्यूट कर दे, तो उससे क्या होता है कंपनी की इमेज बन जाती है उस सोसाइटी में, और उसका जो श्रेय है वो नेचुरली उस एम्प्लॉय को मिलेगा जो वहाँ रहता है। तो इससे फिर वो एक सामाजिक मान्यता उसको मिलेगी। या हो सकता है कोई स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेशन करें या कोई और सोशल सर्विस में एम्प्लॉयज़ को आगे लाएं, जिससे समाज में कंपनी के साथ साथ उस कंपनी में काम करने वाले एम्प्लॉयज़ को, कर्मचारियों को भी मान्यता मिले, है ना। तो जो प्रबंधक है, लास्ट में मैं बस इतना ही कहूँगा, उसको संगठनात्मक उद्देश्य, भाई ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव तो मेन है, उसी के लिए तो उसको अपॉइंटमेंट मिली है ना, के साथ साथ जो निजी उद्देश्य हैं दोनों को उसको साथ लेके चलना है। वो ये नहीं कह सकता जी मेरे को तो सिर्फ संगठनात्मक उद्देश्य ही देखने हैं, मुझे तो बस ये देखना है कि कैसे ज़्यादा से ज़्यादा लाभ हो, कैसे ज़्यादा से ज़्यादा वृद्धि हो। नहीं, कहीं ना कहीं जो आपके कर्मचारी आपके लिए काम कर रहे हैं, जो आपका झंडा लेके आगे बढ़ रहे हैं, उनके प्रति भी आपकी जिम्मेदारी है। तो उस हिसाब से एक अच्छे प्रबंधक को चाहिए कि संगठनात्मक उद्देश्य और निजी उद्देश्य, है ना, इनको उसने एकीकरण करना है, यानी कि वो मिलकर एक हो जाएं, है ना। जैसे होता है ना, हिंद देश के निवासी सभी जन एक हैं, है ना, रंग रूप भेष भाषा चाहे अनेक है। तो अलग अलग डिपार्टमेंट के लोगों को इंटीग्रेट करना, इंडिविजुअल जो किसी के भी व्यक्तिगत उद्देश्य हैं और संगठनात्मक जो उद्देश्य हैं उनका एकीकरण, सब मिला के ओवरऑल एक महसूस करें। वो ये ना महसूस करें कि भाई मैं तो विपणन में हूँ, वो कहे जी मैं तो उत्पादन में हूँ, वो कहे जी मैं तो एचआर में हूँ, वो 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 फीलिंग नहीं होनी चाहिए। सबको लगे कि हम एक कंपनी में काम कर रहे हैं, हमारा सबका जो है एक ही उद्देश्य है कि ओवरऑल जो है वो हमारा जो ग्राहक है वो संतुष्ट रहे और जो हमारी कंपनी है वो ग्रोथ करती रहे, वृद्धि करती रहे। तो इस तरह से फीलिंग जो है वो मेंटेन रखनी है, करनी है, ये प्रबंधक का एक मुख्य उद्देश्य है। चलिए इसी वीडियो में एक और टॉपिक हम ले रहे हैं आपका, और वो है प्रबंध का महत्व। इंग्लिश में इसको बोलेंगे इंपॉर्टेंस ऑफ Management. प्रबंध का महत्व, प्रबंध का महत्व ही महत्व है जी। प्रबंध के बिना तो कुछ होगा ही नहीं। कंपनी के जो उद्देश्य हैं वो उसी से प्राप्त होंगे, कंपनी वृद्धि उसी से ही करेगी, है ना। चलिए हम सिस्टमेटिक लेते हैं। सबसे पहले तो जैसे अभी जो हमने कहा, ये वही पॉइंट प्रबंध का महत्व भी दिखा रहा है कि जितने भी व्यक्तियों के प्रयास हैं, सभी व्यक्तियों के प्रयासों को क्या करता है ये, संगठनात्मक लक्ष्य की प्राप्ति की दिशा में, ध्यान से देखिएगा, है ना, निर्देशित करता है। यानी प्रबंध का जो काम है मैंने एक तरह से तीन पार्ट में हाईलाइट किया। ध्यान से देखिए, कोई जल्दी नहीं है। प्रबंध के बारे में बताया जा रहा है, हर आदमी अपनी तरफ से तो अच्छा ही करता है, हर आदमी अपनी तरफ से तो अच्छा ही सोचता है, हर आदमी सोचता है कि जो वो सोचता है वो सही है। ये तो सबसे बड़ी, मैं तो ये कहूँगा कि डिफ़िकल्टी भी है, एक मुश्किल है प्रबंधक के आगे। जितने भी कर्मचारी हैं वो अपने ढंग से काम करना चाहेंगे, अपने हिसाब से काम करना चाहेंगे, और वो साथ में ये भी सोचेंगे कि वो सही है, और प्रबंधक को ये भी समझाने की कोशिश करेंगे कि जो हम कह रहे हैं वही सही है। अब प्रबंधक तो ओवरऑल स्थिति को समझता है, उसको पता है कि संगठनात्मक लक्ष्य क्या है। अब उसको करना क्या है कि सब अलग-अलग दिशा में ना भागें, है ना। जैसे पंछी होते हैं ना, सारे एक साथ उड़ते हैं तो कितने सुंदर लगते हैं, कोई इधर भाग रहा है, कोई इधर भाग रहा है, तो लगेगा अरे ये क्या हो रहा है। अब आप 26 जनवरी की परेड देखते हो, सारे जवान एक साथ चलते हैं एकदम टक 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 टक, तो वो दृश्य एकदम देखने वाला ही होता है। यानी कहीं पर भी जब आप देखेंगे कि जब एक कोऑर्डिनेटेड एक्टिविटी होती है, कोई डांस सीक्वेंस हो, आप देखो तो जब सब मिलके बिल्कुल एक साथ डांस कर रहे होते हैं, वेल कोऑर्डिनेटेड डांस सीक्वेंस होते हैं, तो लोग तालियां बजा उठते हैं, मंत्रमुग्ध हो जाते हैं। ऐसे ही बिजनेस के एंगल से प्रबंधक की ड्यूटी क्या है कि जितने भी व्यक्ति प्रयास कर रहे हैं वो सब जो संगठन है, ऑर्गेनाइजेशन है, जो कंपनी है, जो व्यवसाय है, उसके जो मुख्य लक्ष्य है वो सब उसी एक दिशा में काम करें। आप कहोगे सर हर संगठन का उद्देश्य लाभ कमाना ही तो होता है, तो अगर सब लाभ कमा रहे हैं तो उसमें फिर क्या प्रेरित करना है, क्या दिशा निर्देशित करनी है? नहीं, कई बार ऐसा नहीं होता। कई बार व्यवसाय में लाभ कमाना उद्देश्य नहीं होता, उसकी बजाय ये होता है कि भाई हमने मार्केट शेयर कैप्चर करना है, यानी कि जो इस समय बाजार है उसमें हमने अपनी स्थिति मजबूत करनी है। लाभ कमाना भी उद्देश्य नहीं है दो साल तक, कोई बात नहीं, लाभ दूसरे प्रोजेक्ट से आ रहा है। अब उसमें कोई एम्प्लॉय प्रॉफिट की कोशिश करे बजाय सेल बढ़ाने के, तो मैनेजर कहेगा नो सर, इस समय हमारा ऑब्जेक्ट जो है वो सेल्स, विक्रय बढ़ाना है, आप लाभ के बारे में मत सोचो। अगर लागत के आसपास भी पैसे मिलते हैं, कीमत मिलती है तो बेच दो। अब जिसका अगर अपना व्यक्तिगत प्रयास ही हुआ कि मुझे ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमा के दिखाना है, तो वो तो कहेगा नहीं ये बात तो मेरे को गले नहीं उतर रही। तो प्रबंधक उसको समझाएगा कि इस समय जो संगठनात्मक लक्ष्य है वो है बाजार में अपनी स्थिति को मजबूत करना, लाभ हम दो साल बाद भी कमा लेंगे। तो उसको जब तक हम कन्विंस नहीं करेंगे तब तक शायद वो उतने अच्छे से उस काम को नहीं कर पाएगा। तो कहने का मैंने सिर्फ ये तो एक एग्जाम्पल लिया, उदाहरण लिया कि जो प्रबंध है वो सभी व्यक्तियों के प्रयासों को संगठनात्मक लक्ष्य की प्राप्ति की दिशा में, ये सब एक दिशा में चलो भाई, निर्देशित करता है। जब कोई समझदार, कोई बड़ा, चाहे पोस्ट वाइज बड़ा हो, एज वाइज बड़ा हो, समझाता है तो ऐसी बात नहीं है, लोगों को समझ में आ भी जाता है। ऐसा नहीं कि लोग हर समय झगड़ा ही करते हैं या आपस में लड़, कई बार ये भी होता है कि कोई आदमी बड़े समझदारी से एक चीज़ को समझा देता है तो वो ठीक है, फिर वो सब समझ जाते हैं और अपने जो थॉट प्रोसेस है, जो सोचने की प्रक्रिया है, उसको भी वो थोड़ा सा बदल लेते हैं। तो ऐसी बात नहीं है। तो इसीलिए प्रबंधन की महत्वता है और यही हम पढ़ रहे हैं कि प्रबंध का क्या महत्व है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा है प्रबंध प्रभावपूर्णता तथा कुशलता को बढ़ाता है। अब ये तो बहुत जरूरी है जी।
प्रभावपूर्णता क्या थी? इफेक्टिवनेस, कि जो टारगेट दिया है, जो लक्ष्य दिया उसको हासिल करो। तो प्रबंधक की तो बहुत ड्यूटी है ना इसमें, वो एनकरेज करेगा, प्रेरित करेगा सबको कि आप करो काम, और साथ में लागत को भी बढ़ने नहीं देगा। इसीलिए है कि प्रबंध जो है वो प्रभावपूर्णता और कुशलता दोनों को बढ़ाता है। ये बहुत जो है महत्वपूर्ण, मैं कहूँगा कि महत्व है प्रबंध का, कि वो इसको हासिल करता है, और ये बहुत ज़रूरी भी है। चलिए, तीसरा, सामाजिक उद्देश्यों को पूरा करके। अब सामाजिक उद्देश्यों को अगर हम पूरा ना करें तो मैंने आपको पहले भी इस बारे में चर्चा की थी कि भाई आखिर कोई भी व्यवसाय, कोई भी संगठन है तो समाज में, समाज के ही लोग उसमें काम कर रहे हैं, समाज के ही लोग उसके उत्पादों को खरीद रहे हैं, उनकी सेवाओं का इस्तेमाल कर रहे हैं, पैसा दे रहे हैं। बैंक भी तो समाज में ही है, जो ट्रक सामान लेके जा रहा है वो भी तो इसी समाज का हिस्सा है। तो हम ऐसा कैसे कर सकते हैं कि सिर्फ अपने लाभ और अपनी वृद्धि के बारे में सोचें और इस समाज को बदले में कुछ ना दें? ये हम चर्चा कर चुके हैं। तो कहीं ना कहीं प्रबंध की या प्रबंधक की ये जिम्मेदारी होती है कि वो संगठनात्मक उद्देश्यों की प्राप्ति के साथ साथ सामाजिक उद्देश्यों को भी पूरा करता है। और इससे क्या होता है? इससे समाज के विकास में मदद होती है। इससे क्या रिजल्ट आता है? इससे समाज के विकास में मदद मिलती है। देखिए, जब हमारा समाज प्रगति करता है, यानी वो कम्युनिटी जहाँ पर वो व्यवसाय है, तो उससे पूरा एक तरह से जो है शहर और फिर पूरा राज्य और फिर पूरा देश प्रगति करता है। और देश की प्रगति भी कहीं ना कहीं, देश भी तो इसी दुनिया का हिस्सा है। तो यानी कि अगर हमारा देश, हमारा भारत देश प्रगति करता है तो कहीं ना कहीं इसको ऐसे भी देखा जा सकता है कि पूरी दुनिया प्रगति करती है। आज अगर भारत में कुछ अच्छे उत्पाद मिलने लगे, जैसे चाइना ने मैन्युफैक्चरिंग में यानी कि उत्पादन में बहुत प्रोग्रेस की, तो आज वो पूरी दुनिया को बहुत सारे उत्पाद अच्छी और कम कीमतों पर दे रहा है। अगर भारत में भी अब जैसे प्रधानमंत्री ने एक मेक इन इंडिया करके शुरू किया है, अगर ऐसे ही कोई कंपनी अच्छे उत्पाद बनाने लगे और वो बाकी फॉरेन कंट्रीज़ में भी जो है वो निर्यात होने लगे, एक्सपोर्ट होने लगे, तो देखिए ना कि हमारे भारत के पास कितना जो है वो उन्नति होगी, कितना लोगों को रोजगार मिलेगा और ओवरऑल कितना इसमें लाभ होगा, है ना। तो प्रबंधन जो है अपने आप में सारी चीज़ों को एक तरह से एकीकरण, जो बात आई थी ना, इंटीग्रेट, सब चीज़ों को साथ लेके चलने की कला है, है ना। चलिए, और यही पॉइंट मैंने फिर चौथे नंबर पर, एक्चुअली घूम फिर के पॉइंट आपको लगेगा वही आ रहे हैं, लेकिन किताबों में भी ऐसे ही है और एग्जाम में भी आप क्या करेंगे, मेन जो मुख्य बातें हैं उन्हीं को ही आपको पॉइंट वाइज पॉइंट डेवलप करके लिखना है। तो यहाँ पर भी वही बात है कि व्यक्तियों के उद्देश्य को संगठनात्मक लक्ष्य के साथ एकीकृत करने का प्रयत्न है। मेन बात वही आ रही है घूम फिर के कि हमने जो उद्देश्य बनाए हैं समाज के प्रति, व्यक्तियों के प्रति, संगठन के प्रति, उन सबको अचीव करने की जिम्मेदारी है प्रबंधक पे। और यही प्रबंधन का महत्व है कि वो सारे उद्देश्य जो हमने अभी पढ़ के ख़त्म किए हैं, तीनों तरह के जो उद्देश्य थे, मैं फिर एक बार बोल रहा हूँ, संगठनात्मक उद्देश्य है ना, organisational objectives, then social objective, सामाजिक उद्देश्य, और पर्सनल ऑब्जेक्टिव, व्यक्तिगत उद्देश्य, तीनों को हासिल करने में प्रबंधक हेल्प करता है, तीनों को वो एकीकृत करता है, इंटीग्रेट करता है। और एक और है जो कि मैं कहूँगा कि सबसे ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसलिए मैं इसको रेड कलर में लेता हूँ, इसका फॉन्ट भी थोड़ा सा बड़ा करता हूँ, और वो है वातावरण के परिवर्तन, यानी जो टेक्नोलॉजी के चेंजेस आते हैं, है ना, वातावरण के परिवर्तन। इस पर मैंने थोड़ा सा पहले भी बोला था कि पहले ज़माने में अलग तरह की घड़ियाँ होती थी, आज अलग घड़ी होती है। पहले अलग तरह की गाड़ियाँ, कार होती थी, आज अलग तरह की कार होती हैं। और सभी चीज़ें, इवन घर का जो चूल्हा है, जो टेलीविज़न है, जो म्यूज़िक सिस्टम है, है ना, जो बसें हो रही हैं आजकल की, तो सभी कुछ तो परिवर्तित हो गया है और ये लगातार परिवर्तित होता रहता है। नहीं, अभी तो रिक्शा भी चेंज हो गई, बैटरी रिक्शा आ गई रिसेंटली, अभी एक दो सालों में ही ये प्रोग्रेस आई है। नहीं, साइकिलें आप देख लो, बचपन में साइकिलें कैसी होती थी और अब आपने भी, जैसे आप बारहवीं में हो, ट्वेल्थ में हो, तो आप सोचो बारह साल में भी आप देखोगे कि जो साइकिल आपने बचपन में चलाई होगी वो कंपेरेटिवली बहुत सिंपल सी होगी। और अब तो मैं ये नहीं कह रहा कि कॉम्प्लिकेटेड साइकिल है, लेकिन हाँ बदल गई है साइकिल भी। बैग्स देखो, पहले बच्चे कितने साधारण सिंपल से बैग लेके स्कूल जाया करते थे, तो बैग्स भी बड़े स्टाइलिश हो गए। तो कोई भी एग्जाम्पल लेते चले जाओ तो प्रबंधक जो है वो वातावरण के परिवर्तन के साथ साथ संगठन में परिवर्तन करते हैं, क्योंकि वातावरण के परिवर्तन के साथ चलना है ना, अगर आप नहीं बदलोगे तो आप आउट हो जाओगे। कस्टमर देखो, जो ग्राहक है ना, वो उसको तो जब पैसे देने हैं तो वो जो सबसे अच्छा उत्पाद उसको लगेगा कम कीमत पे उसको ही उठाएगा। सिंपल सी बात है, इसमें थ्योरी एकदम सिंपल है। अब ये तो प्रबंधन पे डिपेंड करेगा कि वो अपने आप को बदलते रहें बदलती परिस्थिति के अनुसार। अगर उन्होंने नहीं बदला तो अब मार्केट से आउट हो सकते हैं, है ना। चलिए इस वीडियो में इतना ही लेंगे। उम्मीद है कि आप अच्छे से समझ पा रहे होंगे और अगली जो वीडियो होगी उसमें हम प्रबंध की प्रकृति यानी नेचर ऑफ मैनेजमेंट के बारे में पढ़ेंगे। धन्यवाद।